हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप लोगों को Supriya education hub YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो लेक्चर में क्या होने वाला है, देखिए आप लोगों के Bihar Board जो बी एस ई बी के ऑफिशियल वेबसाइट है ना, उस पर इंटर और Matric दोनों के लिए मॉडल पेपर जारी कर दिया गया हुआ है। तो उस पर जो भी मॉडल पेपर जारी किया गया हुआ है इंटर वालों के लिए, मैं आप लोगों का उसमें जितने भी साइंस सब्जेक्ट से रिलेटेड है सभी का सॉल्यूशन आप लोगों के लिए डाल रही हूँ, जिसमें मैं आप लोगों को अभी मैथ्स करवा रही हूँ, जिसमें मैं आप लोगों को पिछले वीडियो में एक से लेकर दस तक को सभी क्वेश्चन को अच्छे से एक्सप्लेन करके आप लोगों को बता दी थी। ओके, तो अब हम लोग ग्यारह से लेकर बीस तक के सभी क्वेश्चनों को डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ आज समझने वाले हैं। धीरे धीरे हम लोग पूरा ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव भी हम लोग करेंगे, तो आप लोग टेंशन मत लीजिए, सब कुछ होगा इस चैनल पे। तो इस चैनल पे अगर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आने और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले सही वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम पे मिल सके। तो चलिए देखिए अलेवन नंबर क्वेश्चन क्या है। अलेवन नंबर क्वेश्चन है आप लोग को तो चलिए देखिए आप लोग क्वेश्चन नंबर अलेवन को कैसे सॉल्व करना है। तो अलेवन नंबर है आप लोग को integration of d x upon x minus two के होल स्क्वायर। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, integration of x minus two के पावर माइनस टू। और मैं आप लोग को एक बात बता दूं, x to the power n का इंटीग्रेशन क्या होता है, x to the power n का इंटीग्रेशन होता है एक्स के power n plus one divided by n plus one. ये आप लोगों का इंटीग्रेशन का फॉर्मूला होता है जो आप लोगों को अच्छे से पता होगा। तो आप लोग अगर इसको इंटीग्रेट करते हैं तो क्या आ जाएगा, एक्स माइनस टू और माइनस और क्या है, एक्स के पावर एन प्लस वन मतलब माइनस टू प्लस वन, तो क्या आ जाएगा minus one divided by minus one. तो आप लोगों का क्या आ जाएगा, अगर नीचे कीजिएगा इसको सॉल्व तो minus one upon x minus one और प्लस के, मतलब आप लोग देखिए अगर इनडिफिनिट इंटीग्रेशन के कोई भी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो कांस्टेंट जो है वो प्लस लगता ही है, और आप लोग इसको सॉल्व कर रहे हैं तो minus one upon x minus two आ रहा है, तो आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर इलेवन का। करना है क्या सो समझ में आया आप लोगों को कुछ नहीं करना है, आप लोग को लिखा हुआ है एक्स माइनस टू के पावर माइनस टू, यहीं पे ये, ये यही लिखा हुआ है, और इसका x to the power n का इंटीग्रेशन क्या होता है, x to the power n plus one और divided by n plus one. तो आप लोगों का इसका ऑप्शन नंबर इलेवन का ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्या, ट्वेल्व नंबर है कॉस एक्स के पावर डिग्री डी एक्स। तो देखिए मैं आप लोगों को क्वेश्चन नंबर वन था उसी में मैं आप लोगों को समझाई थी, डिग्री को पहले हम लोग को रेडियन में चेंज करना होता है, रेडियन में चेंज करने के लिए हम लोगों को क्या करना होता है, पाई अपन वन एट्टी से मल्टीप्लाई करना होता है। क्या आप सभी को याद है क्या करना होता है, पाई अपन वन एट्टी से मल्टीप्लाई करना होता है। तो एक्स डिग्री को चेंज करना है तो एक्स टाइम्स ऑफ दिस हो जाएगा, तो मतलब कॉस ऑफ दिस। तो अब मैं आप लोग को बता दूं इंटीग्रेशन ऑफ कॉस एक्स क्या होता है, इंटीग्रेशन ऑफ कॉस एक्स जो होता है वो आप लोगों का साइन एक्स होता है, और ये आप लोग का इंटीग्रेशन में जो इसका कोफिशिएंट होता है वो डिवाइड हो जाता है। तो यहाँ पे आप लोगों को वन एट्टी अपॉन पाई आ जाएगा। ओके, तो आप लोगों का इसका आंसर क्या हो जाएगा, one eighty upon pi x degree. मतलब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो है ना वो आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए जो दिया हुआ है ना वो बिल्कुल करेक्ट दिया हुआ है। ओके, चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हो गया, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए क्या बोल रहा है। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है आप लोगों का, integration of cos of ninety degree minus थ्री थीटा और डी थीटा। तो मैं आप लोगों से कॉस नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, तो cos ninety minus theta sine theta होता है, और साइन थीटा का इंटीग्रेट कीजिएगा तो आप लोगों का क्या आएगा, साइन थीटा का इंटीग्रेशन होता है कॉस थ्री थीटा, और ये कोफिशिएंट जो है वो इंटीग्रेशन में डिवाइड हो जाता है। तो आप लोगों का क्वेश्चन नंबर थर्टीन का अच्छे से देख लीजिए, इन सॉरी देखिए साइन यहाँ पे माइनस आएगा, ओके माइनस वाला होगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए कैसे होगा, मैं आप लोगों को बता दी, इसको क्या चेंज कीजिएगा, इसको चेंज कीजिएगा तो आप लोगों का साइन आएगा, ओके, और साइन का इंटीग्रेशन जो होता है वो माइनस कॉस होता है। तो आप लोगों का क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो है ना वो ऑप्शन नंबर डी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, थर्टीन का डी होगा, इंटीग्रेशन ऑफ साइन एक्स जो होता है वो माइनस कॉस एक्स होता है। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है। मैं आप लोगों को पूरा जब एक से लेकर सौ तक सभी क्वेश्चन को सॉल्व करवा दूंगी तो मैं एक पेज पे आप लोगों को एक से लेकर सौ तक आंसर की लिख के उसको अपलोड कर दूंगी शॉर्ट्स वीडियो बना के, ओके। क्वेश्चन नंबर फोर्टी के आप लोगों का integration of cos x d x. तो देखिए ये फॉर्मूला है और आप लोग के एग्जाम में डायरेक्ट फार्मूला से भी क्वेश्चन आता है, तो आप लोग क्या अच्छे से फार्मूला को याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या आप लोगों का इंटीग्रेशन ऑफ कॉस एक्स, तो इसका फॉर्मूला होता है log of cos x minus cot x, मतलब क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आप लोग का ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। ऐसे मैं आप सभी के लिए डिफ्रेंसिएशन का एक अलग क्लास और इंटीग्रेशन का अलग क्लास, उसमें मैं आप लोग को फार्मूला सभी के सभी याद करवा दूंगी ट्रिक के माध्यम से। मुझे ट्रिक से याद है इसलिए मुझे अभी तक याद है, मैं बहुत पहले याद की थी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या है, integration of sec x d x. तो सेक एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, sec x plus tan x, मतलब आप लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। चलिए देखिए सिक्सटीन क्या है, इंटीग्रेशन ऑफ जीरो से पाई जीरो से pi by two sine four x d x. तो आप लोगों का इसका इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, इसका इंटीग्रेशन आप लोगों का जीरो हो जाएगा, ओके। चलिए देखिए नेक्स्ट क्या है, माइनस पाई बाई टू से लेकर पाई बाई टू तक है, साइन एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का भी आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, ओके। चलिए देखिए अब क्वेश्चन नंबर एटीन क्या है, देखिए एटीन क्या है, आप लोग अच्छे से सीखिए। इसको कीजिएगा तो क्या आ जाएगा, five x cube upon three, और इसको कीजिएगा तो आप लोग का क्या आता है, फोर एक्स। तो अब क्या करना है, फाइव रखिए आप लोग, तो फाइव रखते हैं तो यहाँ पे फाइव का क्यू क्या हो जाएगा, एक सौ पच्चीस, पाँच गुने एक सौ पच्चीस क्या हो जाएगा, एक सौ पच्चीस पच्चे क्या हो जाएगा, तो पचास पच्चीस पाँच पाँच दो पंचे दस दो बारह के दो हासिल एक, एक पंचे पाँच एक छः, मतलब छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस बट्टे थ्री प्लस पाँच चौका बीस। तो आप लोग इसको सॉल्व कीजिएगा, ओके। तो आप लोगों का क्या आएगा, तो आप लोग ऑप्शन से देख के क्या लग रहा है, चलिए अच्छे से मैं सॉल्व कर ही देती हूँ। देखिए जीरो, देखिए आप लोगों को करना क्या होता है, पहले तो इसको इंटीग्रेशन करना होता है, तो फाइव एक्स के पावर स्क्वायर अपॉन टू, शायद उस समय कुछ और लिख दी थी तो, और प्लस फोर एक्स, ओके। तो आप लोग एक्स का स्क्वायर कीजिएगा, मतलब पच्चीस पच्चीस प्लस एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस बट्टे दो और प्लस चार पंचे बीस, तो आप लोग का यहाँ से क्या आएगा, दो आ जाएगा, यहाँ से एक सौ पच्चीस प्लस चालीस, मतलब चालीस एक सौ पैंसठ बट्टे दो आ रहा है, ओके। तो आप लोगों का इसका correct answer option number B हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन का आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, ओके। चलिए देखिए नाइनटीन क्या है, नाइनटीन में क्या करना है आप लोग को, नाइनटीन में कुछ नहीं करना है, आप लोग इसको इंटीग्रेट कीजिएगा तो क्या आएगा, एक्स रूट अंडर एक्स है तो आप लोग इसको क्या लिख सकते हैं, एक्स है और यहाँ पे है वन और यहाँ पे है प्लस वन बाई टू, मतलब आप लोग को यहाँ से आ गया एक्स के पावर थ्री बाई टू। अगर आप लोग इसको इंटीग्रेट कीजिएगा तो आप लोग का क्या आएगा, x three by two plus one मतलब फाइव बाई टू, और यहाँ फाइव बाई टू से डिवाइड होगा तो मतलब टू बाई फाइव आ जाएगा। इसको बाहर निकाल लीजिए और आप लोग यहाँ पे रखिए, तो आप लोग इसको अगर रख के बनाते हैं तो आप लोग क्वेश्चन नंबर नाइनटीन को सॉल्व कीजिएगा तो आप लोग का ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट आएगा। ओके, इसी तरीके से सॉल्व करना है। चलिए नाइनटीन हो गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए, ट्वेंटी का क्या करना है, यहाँ पे है आप लोगों को integration of x minus one और यहाँ पे आप लोग क्या लिख सकते हैं, integration of x minus one और एक्स प्लस वन। आप लोग इसको पार्शियल फ्रैक्शन के यूज से भी बना सकते हैं। ऐसे तो ये ऐसे ही बन गया, इससे ये कट गया तो वन बाई एक्स जो है, वन बाई एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, लॉग एक्स, मतलब log of x plus one. चलिए देखिए आप लोग का कौन सा करेक्ट है, लॉग ऑफ नीचे क्या बचेगा एक्स प्लस वन, मतलब आप लोग का x plus one. Option number D जो है ना क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का वो बिल्कुल करेक्ट है। इनडिफिनिट इंटीग्रेशन के कोई भी क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं तो उसमें आप लोग कांस्टेंट लगाते हैं। चलिए कुछ और क्वेश्चन कर लेते हैं ताकि आप लोग का जल्दी से कंप्लीट हो जाए, क्योंकि ये सब डायरेक्ट आंसर है इसका। ओके, ट्वेंटी वन का साइन एक्स का माइनस पाई बाई फोर से लेकर पाई बाई फोर तक आप लोग का इंटीग्रेशन क्या होता है। देखिए इंटीग्रेशन कुछ नहीं होता है, इंटीग्रेशन आप लोग का एरिया होता है। तो आप लोग अगर साइन एक्स का ग्राफ बनाने के लिए बोलूंगे तो आप लोग का यही ग्राफ होगा तो होता है। ओके, तो ये ग्राफ देख लीजिए, काम आएगा आगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का आप लोगों का क्या हो जाएगा, इसका भी जीरो होता है। ओके, चलिए देखिए अब ट्वेंटी टू क्या है, टेन थीटा का माइनस पाई बाई सिक्स से लेकर पाई बाई सिक्स तक, तो आप लोग का ये भी जीरो हो जाएगा। चलिए देखिए अब ट्वेंटी थ्री क्या है, cos of two x upon sine x plus cos x का होल स्क्वायर। तो चलिए अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री को अच्छे से सॉल्व करते हैं। तो देखिए आप लोगों को क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री कैसे सॉल्व करना है। ये कॉस टू एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, कॉस टू एक्स का जो फॉर्मूला होता है वो आप लोगों का होता है cos square x minus sine square x. तो आप लोग यहाँ से क्या लिख सकते हैं, cos x plus sine x और divided by cos x minus sine x. Okay, तो आप लोगों का यहाँ से क्या बनेगा, ध्यान दीजिए, रुक जाइए। तो देखिए आप लोग यहाँ पे कॉस टू एक्स का फॉर्मूला होता है cos square x minus sine square x, तो आप लोग लिख सकते हैं cos x minus sine x और into cos x plus sine x. Okay, और यहाँ पे sine x plus cos x का होल स्क्वायर है तो यहाँ पे आप लोग को एक ही बचेगा sine x plus cos x. Okay, square है तो एक कट जाएगा, अब ये बचा। देखिए साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, तो साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन आप लोग का कॉस एक्स होता है, सभी को पता है, और कॉस एक्स को डिफ्रेंसिएशन माइनस साइन एक्स होता है। तो देखिए जब भी आप लोग का ऐसा कंडीशन होगा जब नीचे वाला का डिफ्रेंसिएशन ऊपर मौजूद रहेगा, जैसे अगर यहाँ पे एक्स स्क्वायर है और ऊपर टू एक्स है, उसी प्रकार से अगर नीचे कोई टर्म दिया हुआ रहता है उसका डिफ्रेंसिएशन ऊपर होता है, तो कुछ ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना होता है, सीधा लॉग ऑफ नीचे वाला टर्म लिख दिया जाता है। तो देखिए क्या हो जाएगा, लॉग ऑफ नीचे वाला टर्म क्या था, sine x plus cos x, तो आप लोगों का क्वेश्चन नंबर 23 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो गया। ओके, कुछ कुछ ट्रिक भी समझते रहिए ताकि आप लोग के लिए बहुत ही अच्छा होगा एग्जाम में, क्योंकि एग्जाम आप लोग का 100 क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव का पूछा जाता है, जिसमें से 50 आप लोग को ऑब्जेक्टिव का ही आंसर देना होता है। तो आप लोग 50 क्वेश्चन बना लेते हैं तो बहुत ही अच्छा, अच्छा होगा। मतलब ऑब्जेक्टिव में 50 में 50 सही होना चाहिए, एक भी गलत नहीं होना चाहिए। सब्जेक्टिव में थोड़ा बहुत चलता है। क्वेश्चन नंबर 25, 24 क्या है, देखिए 24 में आप लोगों को इंटीग्रेशन करना है, तो इंटीग्रेशन आप लोगों का क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर का एक्स क्यूब अपन थ्री, तो एक्स क्यूब अपन थ्री और एक्स का एक्स स्क्वायर अपन टू, तो एक्स का और सी का, मतलब ऑप्शन नंबर बी जो दिया हुआ है ना क्वेश्चन नंबर 24 का, वो बिल्कुल करेक्ट है। आप लोग को इंटीग्रेशन तो करने आता ही होगा, x to the power n का इंटीग्रेशन क्या होता है, x to the power n plus one divided by n plus one. चलिए देखिए अब नेक्स्ट क्या है, क्वेश्चन नंबर 25 क्या है, ट्वेल्व रूट एक्स। तो आप लोगों को रूट एक्स का इंटीग्रेशन करना है, तो रूट एक्स मतलब क्या होता है, एक्स के पावर वन बाई टू, तो इसको इंटीग्रेट कीजिएगा तो एक्स के पावर थ्री बाई टू और टू बाई थ्री आ जाएगा, मतलब ट्वेल्व इंटू टू बाई, मतलब इसको कट कीजिएगा तो मतलब एट, एट टाइम्स कुछ आ रहा है। ओके, तो आप लोगों का एट टाइम दिस, तो आप लोगों का क्वेश्चन नंबर 25 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो गया। कैसे किए पता है, कुछ नहीं किए, यहाँ रूट एक्स लिखा हुआ है, रूट एक्स का मतलब होता है एक्स की पावर वन बाई टू और x to the power n का इंटीग्रेशन कुछ नहीं होता है, एन एक्स के power n plus one divided by n plus one होता है। तो हम लोग ये फॉर्मूला का यूज किए हैं और हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर लिए। तो हम लोग का क्वेश्चन नंबर 25 का ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट आया, 25 का हम लोग का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट आया। तो चलिए इस वीडियो में हम लोग यहीं तक करते हैं। अगर आप लोग को नेक्स्ट वीडियो चाहिए होगा और डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ ही चाहिए होगा तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। हाँ, ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ये भी बताइएगा, और आप लोग को नेक्स्ट वीडियो चाहिए तो आप लोग बोल दीजिएगा अपलोड करने के लिए। चलिए तब तक के लिए इतना ही। आज हम लोग 25 तक सॉल्व कर लिए, उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में 26 से आगे करेंगे। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye. Thanks for watching my video and thanks for coming Supriya education hub. आप लोग के जितने भी फ्रेंड्स हैं या फिर कोई भी भाई बहन है, कोई भी जिसको जानते हैं जो अभी class 12th में Bihar Board का एग्जाम देने वाला है, सभी को शेयर कीजिए, क्योंकि ये model paper official model paper जो जारी किया गया हुआ है वो है, तो उस वो सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो चलिए अब आप लोग शेयर कर दीजिए और लाइक कमेंट सब्सक्राइब कर दीजिए। ओके बाय, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।